हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी और ये कहाँ पर है, इसमें अधिकतम जज कितने हैं और इसका पहला जज कौन था और वर्तमान में इसका जज कौन है? तो चलिए मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 24 अक्टूबर 1937 को की गई थी। अगर भारत के संघीय न्यायालय के रूप में कहे तो इसकी स्थापना 28 जनवरी 1950 को की गई थी। भारत में अगर सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या की बात की जाए तो भारत के सुप्रीम कोर्ट में कुल 34 जज है, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश हैं। और भारत में अगर न्यायाधीशों की नियुक्ति की बात की जाए तो इनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा उच्चतम न्यायालय के परामर्श अनुसार की जाती है। अगर भारत के पहले न्यायाधीश की बात करें तो भारत के पहले न्यायाधीश थे एच जे कानिया, जिनका पूरा नाम सर हीरालाल जयकिशुन दास कानिया था। और ये 3 नवंबर 1890 को सुप्रीम कोर्ट के पहले न्यायाधीश बने थे। वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के जज है धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। और मैं बता दूं कि ये भारत के पचासवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, जिन्होंने 9 सितंबर 2022 को भारत के सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में शपथ ली थी। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये कैसी लगी।